दोस्तों रिसेंटली कुछ ऐसा हुआ है जिससे ये बात क्लियर हो गई कि Rahul Gandhi वापस लौट के आएंगे as a member of parliament from Wayanad constituency. अभी पिछले दो तीन दिनों से आप देख रहे हो कि Rahul Gandhi को नोटिस सर्व किया गया है कि जो दिल्ली में आपको MP रेजिडेंस अलॉट किया है वो घर छोड़ दो। लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल ने Rahul Gandhi की जो मेंबरशिप है ऑफ लोकसभा इसको खत्म कर दिया था, क्योंकि इनको दो साल की सजा मिल गई थी डेफेमेशन केस में। और ये सब बात क्यों की जा रही दोस्तों, आपने मोहम्मद फैजल का नाम सुना होगा। मोहम्मद फैजल लक्षद्वीप के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे इन लोकसभा। मोहम्मद फैजल को 10 साल की सजा हुई थी, इनको इनके भाई की को 10 साल की सजा हुई थी अटेम्प्ट टू मर्डर केस में, 10 इयर्स की सजा थी। और जब 11 जनवरी 2023 को मोहम्मद फैजल को सजा मिली तो उस दिन से ये डिस्क्वालीफाई हो गए। लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल ने नोटिफिकेशन निकाला और मोहम्मद फैजल की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी सीट थी फ्रॉम लक्षद्वीप वो खाली हो गई। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अनाउंस कर दिया कि इस पर्टिकुलर सीट पे हम इलेक्शन कंडक्ट करेंगे। लेकिन 25 जनवरी 2023 को, 11 जनवरी 2023 को कावाराती सेशंस कोर्ट ने सजा सुनाई 10 साल की मोहम्मद फैजल को, और 25 जनवरी को केरला हाई कोर्ट ने कन्विक्शन भी सस्पेंड किया, सेंटेंस भी सस्पेंड किया। लेकिन हाँ, इंक्वायरी अभी चालू है। वो जो 10 साल की अटेम्प्ट टू मर्डर की सजा हुई है वो केस अभी चलेगा केरला हाई कोर्ट में। लेकिन केरला हाई कोर्ट ने यह साफ-साफ बोल दिया कि कन्विक्शन भी हम सस्पेंड कर रहे हैं, सेंटेंस भी सस्पेंड कर रहे हैं। तो जैसे ही केरला हाई कोर्ट ने ओवरऑल कन्विक्शन और सस्पेंस को सस्पेंड किया, मोहम्मद फैजल पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में जाके उन्होंने बोला कि यार मेरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में ये election commission of India voting कैसे करवा रहा, bypoll कैसे करवा रहा। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बाईपोल्स रोक दिए। और आज ये न्यूज निकल के आ रही, आज 29 मार्च को मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं कि लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल ने मोहम्मद फैजल की सीट रिस्टोर कर दी है। Now Mohammad Faisal is once again a member of parliament from Lakshadweep. तो 11 जनवरी 2023 को जो मोहम्मद फैजल की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सीट चली गई थी वो आज 29 मार्च को उनको वापस मिल गई है। तो इस पर्टिकुलर न्यूज से यह बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है दोस्तों कि Rahul Gandhi को भी यह सीट वापस मिलेगी ही मिलेगी, क्योंकि मोहम्मद फैजल के ऊपर इल्जाम लगा था अटेम्प्ट टू मर्डर का 10 साल की जेल का। Rahul Gandhi के ऊपर तो यहां पे डेफेमेशन की 2 साल की सजा हुई है। ऑलरेडी बहुत सी लीगैलिटीज के ऊपर क्वेश्चन उठ रहा है। Rahul Gandhi जी ने पूरी मोदी कम्युनिटी के बारे में भला बुरा कहा, लेकिन अगर कम्युनिटी के बारे में कहा तो किसी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को पर्सनल डैमेज हुआ, ये आपको डेफेमेशन में प्रूव करना पड़ेगा। तो वो डेफेमेशन में गलत प्रकार से प्रूव किया गया है। 2 साल का जो सजा का क्वांटम दिया गया है जो कि सेक्शन 499 के अंदर मैक्सिमम क्वांटम है, ये भी ओवरऑल आप कह रहे हो डिसप्रोपोर्शनेट तरीके से सजा दी गई। इन सब लीगैलिटीज के ऊपर ऑलरेडी बात हो रही है। तो बहुत से एक्सपर्ट्स का बोलना है कि जब अपील करेंगे Rahul Gandhi, आज या कल में इनकी अपील फाइल हो जाएगी, तो उस केस में सूरत की कोर्ट का जो जजमेंट है वो टिक नहीं पाएगा।
और एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो भी खाली सीटें हैं वहां पे bypoll की डेट अनाउंस की है। जैसे कर्नाटका में 10 मई को bypoll होंगे, ये जलंधर की लोकसभा की सीट खाली होगी वहां पे bypoll होंगे। यहां पे Wayanad की सीट के bypoll के डेट्स को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने नहीं रिलीज किया। टेक्निकली Wayanad की सीट खाली हो गई। सेक्रेटरी जनरल LokSabha Rahul Gandhi को बोल चुके हैं कि that you are no more member of parliament, तो उसके बाद तो bypoll होना चाहिए। लेकिन Wayanad की सीट के bypoll यहां पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अनाउंस नहीं किए, क्योंकि इनको भी पता है कि जैसे ही हायर कोर्ट में, गुजरात हाई कोर्ट में Rahul Gandhi का ये जो कन्विक्शन है सस्पेंड हुआ, वैसे ही सेक्रेटरी जनरल ऑफ LokSabha यहां पे एक नोटिफिकेशन निकालेगा और Rahul Gandhi फिर से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन जाएंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि देखिए, ये बात मैंने आपको पहले भी अपने लेक्चर्स में बताई है कि ये बात तो कंफर्म है कि 2024 का LokSabha इलेक्शन Rahul Gandhi लड़ेंगे। हो सकता है 2023 से 2024 में MP ना रह पाए, लेकिन मोहम्मद फैजल के केस में रिसेंटली जो हुआ है इससे एक बात तो क्लियर हो गई है कि अगर मोहम्मद फैजल को अटेम्प्ट टू मर्डर में 10 साल की सजा हुई और उसके बाद उनका कन्विक्शन और सेंटेंस सस्पेंड हो सकता है, तो यहां पे Rahul Gandhi को तो सिर्फ डेफेमेशन की सजा दी गई है और उसमें भी बहुत सारी लीगैलिटीज उभर के आ रही हैं। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इनकी सीट पर bypoll भी अनाउंस नहीं किया। किसकी? Rahul Gandhi की सीट पे। तो जैसे ही हायर कोर्ट में, जैसे मान लीजिए गुजरात के सेशंस कोर्ट में या फिर हाई कोर्ट में Rahul Gandhi जी यहां पे अपील फाइल करते हैं और वो अपील Rahul Gandhi के फेवर में चली जाती है, उनका कन्विक्शन और सेंटेंस सस्पेंड हो जाता है, तो उस केस में LokSabha के सेक्रेटरी जनरल को नोटिफिकेशन निकाल के Wayanad की सीट पे फिर से MP बनाना पड़ेगा Rahul Gandhi को। तो let's see आगे यहां पे क्या हो क्या आता, क्या होता है, जो भी होगा मैं आपको बताता रहूंगा। Thank you for watching.